श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, हम सभी जानते हैं कि कल 8 मार्च को बुधवार के दिन होली है। चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है और इसी दिन आपको मात्र 3 इलायची से, शहद से, कपूर से बहुत ही अचूक उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के यदि आप सच्चे भक्त हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, इस उपाय को करने से क्या फायदा होने वाला है। सबसे पहली बात, यदि आपके घर के बच्चे पढ़ाई लिखाई में कमज़ोर हैं तो बुद्धि, ज्ञान, विवेक की प्राप्ति के लिए ये उपाय करना है। दूसरी बात, यदि आपके घर में व्यापारी हैं, आपके घर में कोई बिजनेस है, आपके घर वाले कोई व्यापार करते हैं, तो उसमें अगर वृद्धि करना हो तो आपको ये उपाय करना चाहिए। यदि आप नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी में भी उन्नति प्राप्त करने के लिए, नौकरी अच्छे से चले इसलिए इसकी कामना करते हुए भी आपको ये उपाय करना है। और तीसरी बात, आर्थिक समस्या, जीवन में आर्थिक समस्या, आर्थिक संकट आपके जीवन में कभी ना आए तो आपको ये उपाय करना चाहिए। मात्र 3 इलायची लेना है, साबुत इलायची लेना है, खंडित नहीं होनी चाहिए। साथ में लेना है थोड़ा सा शहद, ठीक है, और एक लोटे तांबे के पात्र के अंदर जल लेना है और साथ में लेना है एक खाली दीपक जिसके अंदर आपको रखना है कपूर। कपूर की एक बट्टी रख देंगे। अब ये सारी सामग्री लेकर के आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है होली वाले दिन। होली वाले दिन सुबह भी जा सकते हैं, शाम को भी जा सकते हैं, रात्रि में भी जा सकते हैं। जब आपके घर के आसपास का शिव मंदिर, जहां पर पूजा होती है भगवान शिव की, जहां पर शिवलिंग की पूजा का जो भी निर्धारित समय है, उस समय भी आप ये उपाय कर सकते हैं। ठीक है, क्या करेंगे बहुत ध्यान से समझना। देखिए क्या करेंगे, आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है। ठीक है, देखिए एक लोटा जल जो लेकर के आए हैं, सबसे पहले गणेश जी वाले स्थान पर डालेंगे, कार्तिकेय जी वाले स्थान पर अर्पित करेंगे, फिर माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर अर्पित करेंगे, फिर पार्वती माता के हस्त कमल के वहां पर थोड़ा सा जल अर्पित करेंगे, फिर अंत में पूरा जल भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है। देखिए थोड़ा सा जल आप बचा करके रखना, वो जल आपको एक हरी इलायची के ऊपर डाल देना है, केवल एक हरी इलायची। और उस हरी इलायची को आज के दिन, होली के पवित्र दिन पर, बुधवार के दिन पर आपको ये हरी इलायची आपको गणेश जी वाले स्थान पर अर्पित करनी है। गणेश जी का स्थान कहाँ होता है? शिवलिंग के सीधे तरफ। देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, यहाँ पर अर्पित करना है। गणेश जी के जो भी मंत्र आते हैं उनका 11 बार आपको जाप करना है। श्री गणेशाय नमः का भी जाप कर सकते हैं, ओम गण गणपते नमः इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। बुद्धि विवेक की कामना करते हुए, बच्चे ज्ञानवान बने, गुणवान बने, ऐसी प्रार्थना करते हुए एक हरी इलायची आपको रख देनी है। अब आपको दूसरी इलायची लेना है। दूसरी इलायची पर आपको पूरा शहद का लेपन करना है और ये दूसरी इलायची आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करना है बुद्धेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए। बुद्धेश्वर महादेव का स्मरण करते हैं तो बुद्धि, ज्ञान, विवेक की प्राप्ति होती है, साथ ही साथ व्यापार अच्छा चलता है, नौकरी अच्छी चलती है और आर्थिक समस्या दूर होती है। तो ये दूसरी इलायची भगवान शिव के शिवलिंग पर बुद्धेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए 11 बार स्मरण करना और आप अर्पित कर देना, ठीक है। अब तीसरी हरी इलायची आपको क्या करना है, जो आप दिया लेकर के आए हैं जिसके अंदर आपने कपूर रखा है, उसके अंदर ये तीसरी हरी इलायची डालना है और इसे प्रज्वलित करना है और महादेव की ऐसे ही ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपको आरती करना है। इस उपाय को करने से आपके आर्थिक संकट जो हैं वो दूर हो जाते हैं, आपके जीवन में धन का आगमन होता है। देखिए, इलायची की जो खुशबू है वो हमारे देवी देवता को बहुत ही प्रिय होती है, इसीलिए आपको कपूर में इलायची डाल करके आरती करना है ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए। बस इतना सा उपाय इस होली के पवित्र दिन पर, चैत्र मास के पहले दिन पर आपको करना है। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महा।